गुड मॉर्निंग प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बीए पार्ट फर्स्ट के अंतर्गत भ्रमर गीत सार का अट्ठावन और उनसाठ का पद लेंगे, जिसमें सूरदास गोपियों के माध्यम से क्या बात करते हैं उसी की चर्चा अपन यहाँ करेंगे। पद हैं राग मारू में और मारू राग में सूरदास जी किस प्रकार से बात कर रहे हैं। मोहे अली दुहु भांति फल होत, तब रस अधर लेती मुरली, अब भई कुबरी सोत। तुम जो तुम जो जोग मत सिखवन, आए भस्म चढ़ावन अंग, इन बिरहन में कहूँ दो देखी, सुमन सुहाए मग। कानन मुद्रा पहिरी मेखली धरे जटा अंधारी, यहाँ तरल तरीवन कह देखे, अरु तन सुख की सारी। परम वियोगनी रटती रैन दिन धरी मन मोहन ध्यान। तुमको चलो वेगी मधुबन को, जहाँ जोग को गान। निशिदिन जीवतु है या ब्रज में देख मनोहर रूप, सूर जोग ले खर घर डोलो, लेहू लेहू धरी सूप। देखो, इस पद के अंतर्गत गोपियां जो हैं कुब्जा को निशाना बनाती हैं या लक्ष्य कहकर क्या कह रही हैं कि हे भ्रमर, तुम्हारे भाग्य में तो सुख लिखा ही नहीं है। किसको कह रही है? उद्धव को, कि हे उद्धव, कि हमारे भाग्य में सुख जो है वो लिखा हुआ ही नहीं है। किसको लक्ष्य बनाया है यहाँ पर? कुब्जा को लक्ष्य बनाया है। फिर क्या कह रही हैं गोपियां, इस पद का केंद्रीय भाव इस प्रकार से है कि कृष्ण पास रहे या अलग रहे। गोपियां क्या कह रही हैं? कृष्ण चाहे पास रहे चाहे अलग रहे, गोपियों के भाग्य में निर्बाध सुख कहाँ, कि इनके भाग्य में सुख लिखा ही नहीं है, इनके बीच में कहीं न कहीं कोई न कोई बाधा आ ही जाती है। पहले मुरली सोत थी, अब कुब्जा सोत है। जब संयोग की अवस्था थी, कृष्ण यहाँ थे, तब मुरली जो है हमारे सोत बनकर के सामने थी। अब सोतन का कार्य कौन कर रही है? कुब्जा कर रही है। इसलिए कह रहे हैं कि संयोग और वियोग दोनों में ही हमारे भाग्य में किसी प्रकार का कोई सुख लिखा ही नहीं है।
इन्हें योग साधना की आवश्यकता ही क्या? फिर गोपियां कहती हैं कि हमें योग साधना की आवश्यकता नहीं है। उनका कहना है तो वैसे ही वैरागिनी जैसा है। अब ये कह रहे हैं कि हम तो वैसे ही वैराग्नि जैसे ही रह रही हैं। हे उद्धव, तुम कितनी भी बातें बनाओ, हमारे लिए तुम्हारे योग की कोई उपादेयता नहीं है। तुम्हारा जो योग है वह हमारे लिए कोई काम का नहीं है। फिर इस पद की अपन प्रत्येक पद वाइज व्याख्या करते हैं तो इस प्रकार से इसकी व्याख्या है। क्या कहती है? मोही अली दुहु भांति फल होत। गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हमारा तो भाग्य ही ऐसा है जिसमें निर्बाध सुख लिखा ही नहीं है। हमें तो संयोग और वियोग दोनों की दशाओं में एक सा ही फल मिलता है कि संयोग में भी वैसा ही फल है और वियोग में भी एक जैसा ही फल है। तब रसधर लेती मुरली अब भई कुबरी सोत। क्या कह रहे हैं? जब कृष्ण यहाँ थे तब तो उनको अधर अमृत लेने के लिए मुरली थी, और अब वियोग अवस्था में सोत कौन बन गई है? कुब्जा। उनके अधर अमृत की अधिकारिणी बन गई हैं। यहाँ जब संयोग में मुरली अधरों का अमृतपान करती थी और अब वहाँ चले गए हैं तो वहाँ पर कुब्जा जो हैं, कुब्जा दासी जो हैं, वह क्या करेगी? इनके अधरों का अमृतपान करती हैं। हमें तो अधरों का अमृतपान करना लिखा ही नहीं है। फिर क्या कह रहे हैं? तुम जो जोगमत सिखवन आए भस्म चढ़ावन अंग। अब जो है तुम यहाँ तुम यहाँ पर हमें वीरणियों को योग की शिक्षा दे करके शरीर के अंगों पर, शरीर पर भभूत लगाने को कह रहे हो, तो हमें भभूत लगाने की आवश्यकता नहीं है। भला यह तो बताओ कि तुम इनमें से किसी को अपनी मांग में फूल गुहाए देखा है? कि हम इन गोपियों में से किसी को भी आपने देखा है जिसके बालों में जुड़ा हो, फूल बिने हुए हो? इन बिरहन में कह दो देखी सुमन सुहाए मंग, कि आपने हम विरहनी में से, हम गोपियों में से किसी को देखा है जिनके बालों में जूड़ा बना हो, फूल लगा हो। हम तो वैसे ही कृष्ण के वियोग में वियोगनी जीवन जी रहे हैं।
कानन मुद्रा पहिरी मेखली धरे जटा आधारी। फिर ये कह रहे हैं कि तुम इन्हें कानों में योगियों की सी मुद्रा में मूंज की करदनी तथा सिर पर जटाजुट धारण करने को कह रहे हो और कहते हो कि यहाँ तरन तरीवन कह देखे अरु तन सुख की सारी। और क्या कहते हो कि हम साधु जनित दंड हाथ में ले लें। साधु जनित दंड का मतलब है कमंडल हाथ में ले लें, तो ये संभव नहीं है। जहां तरल तरीवन कहूं देखे अरु तन सुख की सारी। सुख क्या, तुमने यहाँ किसी को चमकते हुए कर्णफूल और तनसुख की झीनी साड़ी धारण किए हुए किसी को देखा? यानी हमने किसी प्रकार का कोई यहाँ पर किसी गोपी ने भी कृष्ण के वियोग में श्रृंगार धारण नहीं किया है। तो यहाँ इस पंक्ति का कानन मुद्रा पहिरी मेखले धरा धारी, यहाँ तरल तरिवन कह देखे अरु तन की सारी। यहाँ इस पद का भाव यह है कि ये सब प्रेरित पति की नायिकाएं हैं और संपूर्ण साज श्रृंगार को त्यागे हुए योगिनियों का सा उदास और सादा वेश धारण किए रहती हैं। आगे क्या कहते हैं, परम वियोगिनी रटती रेन दिन धरी मनमोहन ध्यान। कि यहाँ तो गोपियां हैं श्रृंगार से कोसों दूर हैं और फिर क्या कर रही हैं, परम योगिनी हैं। गोपियां मनमोहन का ध्यान करके उन्हें ही रात दिन रटती रहती हैं। यहाँ तो रात दिन गोपियां हैं, कृष्ण कृष्ण की रट लगाए रहती हैं। तुम तो चले, तुम तो चलो वेगी मधुबन को, जहाँ जोग को ज्ञान। फिर ये कह रहे हैं कि यहाँ तुम्हारा उपदेश व्यर्थ है, आप हैं शीघ्र ही, जल्दी ही कहाँ चले जाओ, मथुरा, जहाँ योग के पारखी आपके योगदान की कदर करेंगे। यहाँ योग की शिक्षा और योग में समझने वाली कोई नहीं है, इसलिए कृपा करके आप वापस कहाँ चले जाए, मथुरा चले जाए। निशिदिन जीवतु है या ब्रज में देख मनोहर रूप, सूर जोग ले घर घर डोलो लेहू लेहू धरी सूप। अब यहाँ क्या कह रहे हैं सूरदास जी, कहते हैं कि इस ब्रज के निवासी तो रात दिन उस मनोहर रूप का दर्शन करके जीवित रहते हैं। किस मनोहर रूप का? श्री कृष्ण के दर्शन करके जीवित रहते हैं। फिर आगे सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां उद्धव से कह रही हैं कि हे उद्धव, तुम यहाँ ब्रज में व्यर्थ ही सूप लिए घर घर योग बेचते फिरते हो। गांव में किराने के व्यापारी घर घर अपना सामान सूप में फटक कर बेचा करते थे। गांव-गांव घूम करके अपना सामान पुराने ज़माने में बेचते थे और यह कहकर बेचते थे कि चीज़ को छान फटक कर देख लो, एकदम शुद्ध हैं। कि जिस प्रकार से व्यापारी हैं घर घर डोल करके अपना सामान बेचते थे और कहते थे कि चीज़ बिल्कुल ही शुद्ध है, इसको अच्छी तरह से परख करके ले लो। उसी तरह तुम भी अपने योग रूपी माल के गुण बताकर घर घर उनको बेचते फिरते हो कि तुम्हारा भी जो व्यापार है उस बनिए की भांति है, वह वस्तुएं बेचता था और आप जो हैं योग को बेच रहे हो। गोपियों के अनुसार उद्धव का यह प्रयत्न व्यर्थ है। गोपियां कह रही हैं कि तुम जो कोशिश कर रहे हो अपना ये योग का माल बेचने का, यह व्यर्थ की कोशिश है। यहाँ किसी को भी योग मुफ्त में भी नहीं चाहिए। यदि योग आप जो हैं मुफ्त में यहाँ दो तो भी लेने वाला यहाँ कोई नहीं है। देखिए यहाँ इस पद के अंदर विशेष में अपन लिख सकते हैं कि मुरली और कुब्जा के प्रति गोपियां ने असूया भाव को व्यक्त किया है और असूया भाव को सूरदास ने बहुत ही सुंदर तरीके से यहाँ व्यंजना के रूप में प्रस्तुत किया है। ये था हमारा अट्ठावन का पद। अब हम दूसरा पद लेंगे, वह है उनसाठ का पद, जिसमें क्या कह रहे हैं गोपियां, क्या कहती हैं। ये पद जो हैं राग सारंग में है। क्या कहती है गोपियां? बिगल जनी मानो हमारी बात, डरपति बचन कठोर कहती, मति बिनु पति यो उठ जात। जो कोई कहत जरे अपने कछु फिर पाछे पछतात, जो प्रसाद पावत तुम ऊदो कृष्ण नाम लेखात। मनुजू तिहोरी हरिचरणन तर अचल रहत दिन रात, सूर श्याम ते जोग अधिक के ही कही आवत यह बात। देखिए इसमें उद्धव को गोपियाँ खूब जली कटी सुनाने के पश्चात खूब सारी बातें सुनाती हैं गुस्से में। उसके बाद में गोपियों को कुछ पश्चाताप होता है कि हमने उनको ज़्यादा कह दिया, और उसी भाव को गोपियां जो हैं इस पद में व्यक्त कर रही हैं। क्या कहती हैं? बिगल जनी मानो हमारी बात। उद्धव के प्रति कहे गए अपने कठोर वचनों के प्रति पश्चाताप करती हुई गोपियां कहती हैं कि हे उद्धव, तुम हमारी बात का बुरा मत मानना, कि हमने जो कहा है इस बात का बुरा मत मानना। विगल जनी मानो हमारी बात, हे उद्धव जी आप हमारी बात का बुरा मत मानना। फिर क्या कहते हैं, जो हमने कठोर वचन कहे हैं, डरपति वचन कठोर कहती मति बिनुपति यूं उठ जात, कि तुमसे कठोर वचन कहते हुए हमें भय सा लगता था, डर सा लगता था, क्योंकि विवेकहीन बातें करने से व्यक्ति की मर्यादा उसी प्रकार से नष्ट हो जाती है। विवेकहीन बातें करने से व्यक्ति की मर्यादा उसी प्रकार नष्ट हो जाती है जिस प्रकार तुम्हारी हो गई है। इसलिए हम जो हैं ज़्यादा बातें नहीं करना चाह रही हैं। जो कोई क, जो कोई कर कहत जरे अपने कछु फिर पाछे पछताए। फिर ये करे विवेकहीनता के ही वंशीभूत होकर हमने नारियों के योग का उपदेश दिया था। फिर आगे ये कहते हैं कि जो कोई करत कहत जरे अपने कछु फिर पाछे पछताज, जो प्रसाद पावत तुम ऊदो कृष्ण नाम लेखात। कि यदि कोई व्यक्ति मन में बहुत पीड़ित होने पर अमर्यादित बातें करने लगता है, मन में अत्यंत दुखी हो, तो वह व्यक्ति है अमर्यादित बातें करना शुरू करता है, तो इस प्रकार की बातें करता है तो उनके लिए उसे बाद में मन ही मन पछताना पड़ता है। पहले तो वो आवेश में आके कुछ कह देता है और उसके बाद में अंदर ही अंदर मन ही मन वह पछताता है। इसका भाव यह है कि तुम्हारी अरुचिकर बातों द्वारा हमारे मन को बहुत कष्ट हुआ और इसके परिणाम स्वरूप फलस्वरूप हमने तुमसे बहुत सी कठोर बातें कह दी, भला बुरा कह दिया, इसके लिए हमें पश्चाताप हो रहा है।
जो प्रसाद पावत तुम ऊदो कृष्ण नाम लेखात, मनु तो तिहारो हरिचरणन तर अचल रहत दिन रात, सूर श्याम ले जोग अधिक कही कही जावत यह बात। फिर ये कह रहे हैं कि हे उद्धव जी, तुम कृष्ण के सखा हो, इसी कारण तुम यहाँ इतने सम्मान के हकदार हो, सम्मान का उपभोग आपने किया है। सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां कह रही हैं, हे उद्धव, तुम्हारा मन दिन रात दृढ़तापूर्वक कृष्ण के, क्या कह रही हैं, दिन रात मनुज तिहारो हरि चरणन तर अचल रहत दिन रात, सूर श्याम ले जोग अधिक कही कही आवत यह बात। कि तुम्हारा जो मन है वह दिन रात दृढ़तापूर्वक कृष्ण के चरणों में लगा रहता है। किसके चरणों में? श्री कृष्ण के चरणों में लगा रहता है। फिर भी हमारी समझ में यह बात नहीं आ रही है कि तुम कृष्ण के प्रेम की अपेक्षा योग को अधिक श्रेष्ठ क्यों बताते हो। इसे तुम्हारी क्या कहें, धूर्तता कहें या फिर कृतज्ञता समझे। ये था हमारा इस पद का व्याख्या। अब जो है इस संपूर्ण पद में अपन पढ़ेंगे तो अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। विशेष रूप जो अपन देखेंगे इसमें वह है गोपियों का वियोग वर्णन, और जो गोपियों की कहने का ढंग है उसमें वाग वैदग्ध्य द्रष्टव्य हैं। फिर गोपियां क्षमा याचना भी करती हैं और साथ ही उन्हें धूर्त बताकर लज्जित भी करती हैं। यह है कला कहने की सूरदास की। इतना ही नहीं, वे उन्हें कृष्ण भक्त कहकर योग के मार्ग से विरक्त भी, विरक्त भी करने का प्रयत्न करती हुई दिखाई देती हैं। वहाँ पर कृष्ण भक्त कहती हैं और योग के मार्ग को छोड़ने के लिए भी प्रेरित करती हैं, प्रयत्न करती हुई हमें दिखाई देती हैं। तो हमने आज इन दो पदों का सव्याख्या और विवरण पढ़ लिया है। कल हम आगे के और पद लेंगे। आपको मेरा ये विश्लेषण जो है ये कैसा लगा, आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। धन्यवाद।